हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं Kaushalendra Singh समस्त सम्मानित छात्र छात्राओं का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत व अभिनंदन करता हूं। आज हम B.Ed 1st semester के paper second PsychologicalPerspectiveof Education अर्थात शिक्षा के मनोवैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य पर आधारित बहुविकल्पीय प्रश्न भाग तीन पर चर्चा करेंगे। प्रश्न संख्या एक, जैसा आपके सामने स्क्रीन पर दिया हुआ है, खिलौनों की आयु कहा जाता है अर्थात एज ऑफ टॉयज। तो आखिर ये किस जो काल है उसको कहा जाता है, जो चाइल्डहुड का या इन्फेंसी का या एडोलसेंस का। तो यहाँ चार ऑप्शन दिए हुए हैं। पहला है पूर्व बाल्यावस्था, दूसरा है उत्तर बाल्यावस्था, तीसरा है शैशवावस्था और चौथा है इनमें से सभी। तो यहाँ पर जो पहला है उसे अर्ली चाइल्डहुड कहेंगे, दूसरा जो है लेट चाइल्डहुड कहेंगे, तीसरा जो है उसे इन्फेंसी कहेंगे और ऑल ऑफ द एबव कहेंगे। तो यहाँ जो पहला ऑप्शन दिया हुआ है बिल्कुल ही आपका सही है, इसे पूर्व बाल्यावस्था अर्थात अर्ली चाइल्डहुड कहा जाता है। इसके बाद जो दूसरा प्रश्न है आपके सामने स्क्रीन पर कि बुद्धि के बहुकारक सिद्धांत के प्रतिपादक हैं, अर्थात multi factor theory of intelligence जो है उसके जो फाउंडर हैं वो कौन है। यहाँ पर भी आपके सामने चार ऑप्शन दिए हुए हैं। पहला है मैकडूगल, दूसरा है टर्मन, तीसरा है थॉर्नडाइक, चौथा है बर्ट। तो यहाँ पर जो तीसरा ऑप्शन है बिल्कुल ही सही है, एडवर्ड ली थॉर्नडाइक जो हैं वह multi factor theory of intelligence के फाउंडर हैं। अब हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। ये तो बहुत बार मैंने क्लास में भी आप सबको पढ़ाया है। तो यहाँ पर जो तीसरा प्रश्न है कि व्यक्तित्व का समाजशास्त्रीय प्रकार का सिद्धांत दिया है, अर्थात जो सोशलॉजिकल बेसिस पर पर्सनालिटी के जो टाइप्स हैं वो किसने बताए हैं। तो यहाँ पर आपके सामने चार ऑप्शन दिए हुए हैं। पहला है हिप्पोक्रेटस, दूसरा है केस्टमर, तीसरा है सेल्डन और चौथा है स्प्रेंगर। तो यहाँ जो चौथा ऑप्शन है बिल्कुल ही सही है। इन्होंने छः प्रकार के पर्सनालिटी बताई है समाजशास्त्रीय आधार पर, जिसके अंतर्गत थ्योरेटिकल, प्रैक्टिकल, रिलीजियस, पॉलिटिकल, ये सब चीज़ें आपको हमने बताई थी। इसके बाद जो चौथा प्रश्न है T A T thematic apperception test, अंतर्बोध प्रासंगिक परीक्षण किसके द्वारा बनाया गया। यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं। तो यहाँ पर पहला है रोसा, दूसरा है आलपोर्ट, तीसरा है मैस्लो और चौथा है मार्गन और मूरे। तो यहाँ पर जो सही है ऑप्शन वह है मार्गन और मूरे, अर्थात जो टी ए टी जो <clears throat> था थीमेटिक अप्रिसेप्शन टेस्ट, उसको जो डिज़ाइन है वो मार्गन और मूरे ने किया था। इसके बाद अगला जो प्रश्न है वह है कि अंतर्मुखी और बहिर्मुखी अर्थात इंट्रोवर्ट और जो एक्सट्रोवर्ट है, जो पर्सनालिटी का जो टाइप बताया गया है वो किसने बताया है। यहाँ चार चार ऑप्शन दिए हुए हैं। पहला है फ्रायड, दूसरा है युंग, तीसरा है मन और चौथा है आलपोर्ट। तो यहाँ पर जो युंग हैं ये बिल्कुल सही है। युंग ने दो प्रकार के पर्सनालिटी का टाइप बताया, इंट्रोवर्ट और एक्सट्रोवर्ट, लेकिन उन्हें एक और टाइप जोड़ दिया एम्बीवर्ट। तो इस प्रकार से अगर पूछा जाए तो अब तीन प्रकार का व्यक्तित्व इनके अनुसार होता है। इसके बाद जो छठा क्वेश्चन है, थॉर्नडाइक का कौन सा नियम सीखने में पुरस्कार और दंड के महत्व को बताता है। तो यहाँ पर देखिए चार ऑप्शन दिए हुए हैं। पहला है तत्परता का नियम, लॉ ऑफ रेडीनेस, दूसरा है लॉ ऑफ इफेक्ट, तीसरा है लॉ ऑफ एक्सरसाइज और चौथा है ऑल ऑफ द अबव. तो ये <clears throat> बहुत बार आपने पढ़ा भी होगा कि लॉ ऑफ इफेक्ट जो है प्रभाव का नियम। अगर कोई कार्य हम गलत कक्षा में कोई बच्चा अगर गलत काम करता है तो उसे हम जब दंड देते हैं तो दोबारा वो ऐसा कार्य नहीं करता है। तो ये क्या बोलते हैं, लॉ ऑफ इफेक्ट, प्रभाव का नियम। या कोई गलत हम कार्य करते हैं, अगर माँ बाप मुझे आंखें दिखाते हैं तो इसका मतलब हम हमें वो कार्य नहीं करना, दोबारा हम वो नहीं करते हैं, तो इसका मतलब वो लॉ ऑफ इफेक्ट है। तो प्रभाव जो थॉर्नडाइक का जो ये लॉ है <clears throat> ये पुरस्कार और दंड के महत्व को बताता है। अब अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। बुद्धि के तरल क्रिस्टली प्रतिमान के प्रतिपादक कौन थे? यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं। फ्लूइड मोज़ेक मॉडल बोलते हैं इसे, जो है थ्योरी का फ्लूइड मोज़ेक मॉडल, उसके फाउंडर कौन है? पहला है कैटल, दूसरा है थॉर्नडाइक, तीसरा है वर्नन, चौथा है स्किनर। तो यहाँ पर कैटल बिल्कुल ही आपका सही है। कैटल ने ही फ्लूइड मोज़ेक मॉडल का जो है प्रतिपादन किया था। इसके बाद जो है अगला प्रश्न है, किसने सबसे पहले बुद्धि परीक्षण का निर्माण किया? तो यहाँ पर भी आपके सामने चार ऑप्शन दिए हुए हैं। पहला है अल्फ्रेड बिने, दूसरा है स्पीयरमैन, चौ तीसरा है रॉबर्ट स्टर्नबर्ग और चौथा है वेस्लर। तो यहाँ पर जो सबसे पहले बुद्धि परीक्षण का निर्माण 1905 से ही इन्होंने प्रारंभ कर दिया था, जो कि उन्होंने 1908, 1911, ये कई चरणों में इन्होंने बुद्धि परीक्षण का निर्माण किया। तो अल्फ्रेड बिने बिल्कुल ही आपका राइट है। प्रश्न संख्या नौ, जैसा आपके सामने स्क्रीन पर दिया हुआ है कि संबद्ध प्रतिक्रिया सिद्धांत किसने दिया था, अर्थात क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी ऑफ जो है लर्निंग किसने दिया था। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं। पहला है पावलो, दूसरा है थॉर्नडाइक, तीसरा है स्किनर, चौथा है कोहलर। तो कोहलर बिल्कुल इसमें गलत है, थॉर्नडाइक भी गलत है, स्किनर भी गलत है, पावलो बिल्कुल ही आपका सही है। तो संबद्ध प्रतिक्रिया सिद्धांत जो है पावलो ने, आईपी पावलो जो कि एक शरीर शास्त्री थे, उन्होंने उनको नोबेल प्राइज़ भी मिला था, उन्होंने ये सिद्धांत दिया था।
इसके बाद जो प्रश्न संख्या जो दस है, निम्न में से कौन गेस्टाल्ट मनोविज्ञान से संबंधित नहीं है? तो ये भी ध्यान रखिए, जितने भी गेस्टाल्टिज्म अर्थात गेस्टाल्ट को मानने वाले थे वह सब जो है आपके आपके जो है जर्मनी से बिलोंग करते थे। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं, यहाँ पर आपके सामने चार ऑप्शन दिए हुए हैं, तो इनको ज़रा देख लें। यहाँ ज़रा प्रश्न को आपको देखना पड़ेगा कि यहाँ पर जो ये दिया है कि निम्न में से कौन गेस्टाल्ट मनोविज्ञान से संबंधित नहीं है, तो नहीं है, नहीं है ये, ये है कौन गेस्टाल्ट मनोविज्ञान से संबंधित है, यह प्रश्न है। इसको ज़रा एक बार करेक्ट कर लें। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं, पहला है कर्ट लेविन, दूसरा है पावलो, तीसरा है कोहलर और चौथा है ये सभी। तो यहाँ पर गेस्टाल्ट मनोविज्ञान से जो संबंधित हैं वह हैं सिर्फ कोहलर। और जो मैं बता रहा था आपको, चूँकि जर्मन निवासी जितने भी थे, चाहे वर्दिमर हो चाहे कोहलर कोफका हो, तो इन लोगों ने जो है गेस्टाल्टिज्म जो विचारधारा है लर्निंग में उसको सपोर्ट किया है और सभी जर्मन निवासी थे। तो अगर इसमें इस प्रकार का प्रश्न आता है तो ये आपका कोहलर सही होगा। इसके बाद जो एक अंतिम यहाँ पर प्रश्न मैंने बनाया है कि ब्रेन स्टॉर्मिंग जो है ये क्या है, इसका प्रतिपादन किसने किया है। तो यहाँ देख रहे हैं आप कि मस्तिष्क उद्वेलन तकनीक जो है, ब्रेन स्टॉर्मिंग जो है टेक्निक का प्रतिपादन किसने किया है। यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं, बाकर मेहंदी, ऑसबॉर्न, तीसरा है गिलफोर्ड और चौथा है टॉरेंस। तो यहाँ पर जो है आपका ऑसबॉर्न बिल्कुल ही सही है, इन्होंने ही मस्तिष्क उद्वेलन अर्थात ब्रेन स्टॉर्मिंग टेक्निक का प्रतिपादन किया था। तो इस प्रकार से सारे क्वेश्चन मैंने आपको बताए। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब अवश्य कर लें। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें व बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें, जिससे आपको मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।